Hello students, S N Professional Classes से मैं अहमद गुप्ता आज आपके लिए लेके आऊँ आपके जो 3rd semester का co-curricular सब्जेक्ट है human value and environmental studies का नेक्स्ट पार्ट, जो कि आपके आने वाले नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा important क्वेश्चन का संकलन है। आप इन क्वेश्चन को अच्छे से रीड कीजिएगा। और स्टूडेंट, यदि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और आपने इससे प्रीवियस important क्वेश्चन की लेक्चर्स को नहीं देखा है तो आप उनको जरूर जाकर देखिएगा। आपके रेफरेंस के लिए उन सभी का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देंगे, आप वहां से भी उनको मेंशन कर सकते हैं। अदरवाइज हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर भी, भी वो अवेलेबल है। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है लाल सागर का रंग लाल रंग, लाल सागर का लाल रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? भूरे शैवाल, हरे शैवाल, लाल शैवाल या उपरोक्त सभी। तो ध्यान रखेंगे बेटा, लाल शैवाल के कारण लाल सागर का रंग जो है लाल रंग होता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number C. Next question है हमारा संक्रामक रोग से संबंधित है। संक्रामक रोगों का अति सामान्य वाहक कौन सा है? मच्छर, गाय, कुत्ता या घरेलू मक्खी। तो बेटा ध्यान रखेंगे कम्युनिकेबल डिसीजेज यानी कि संक्रामक रोगों का अति सामान्य वाहक कौन संक्रामक रोगों को सामान्य तौर पर ज़्यादा फैलाता है? ये घरेलू मक्खियाँ होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है जैम एवं स्क्वैश को निम्नलिखित में से किसे मिलाकर संरक्षित किया जाता है? जैम और स्क्वैश को निम्नलिखित से किसे मिलाकर, अ, लंबे समय तक सुरक्षित किया जाता है? तो ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है बेटा वो है sodium benzoate. Option number B इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा जीवाणु सामान्यतः गुणन करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं कि किसके माध्यम से करते हैं? बाइनरी फिशन के माध्यम से करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा अधिकतर शैवाल अपना भोजन स्वयं बनाते हैं क्योंकि उनमें क्या होता है? ऑप्शन दिए गए ऑप्शन में तो ध्यान रखेंगे ए बी सी डी में जो करेक्ट आंसर है वो है पर्णहरित। पर्णहरित के कारण जो अधिकतर शैवाल है वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट जो है वो है क्वेश्चन हमारा मशरूम एक प्रकार का क्या है? यीस्ट, शैवाल, फफूंदी या प्रोटोजोआ? तो ध्यान रखेंगे बेटा, मशरूम एक प्रकार की फफूंदी होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यान में से कौन सा यूनेस्को के प्राकृतिक विश्व धरोहर स्थलों में भी सूचीबद्ध है? तो बेटा ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी, इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान। अब नेक्स्ट जो important क्वेश्चन बनता है इस क्वेश्चन से कि केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, ये आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है बेटा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का क्या अर्थ है? ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी और डी। तो इसके अंदर जो करेक्ट आंसर है बेटा, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो मतलब होता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। स्टूडेंट, वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सके। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा, रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में यूएनसीईडी उन्नीस सौ बानवे में किस घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए गए थे? एजेंडा 39, एजेंडा 19, एजेंडा 22, एजेंडा 21। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो option number D, agenda 21। Next question है बेटा, कैल्प है क्या है? लाल शैवाल, नीला हरा शैवाल, भूरा शैवाल या उपरोक्त सभी? तो कैल्प जो है भूरा शैवाल है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य साइलेंट घाटी परियोजना से संबंधित है? ऑप्शन दिए गए हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, केरल और तमिलनाडु। तो बेटा ध्यान रखेंगे जो इसमें केरल राज्य जो है वो साइलेंट घाटी परियोजना से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित संरक्षित क्षेत्रों पर विचार करें। बांदीपुर, भीतरकनिका, मानस, सुंदरबन। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर एक, तीन और चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2016 में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी इसकी शॉर्ट फॉर्म है, आपसे ये भी पूछ सकता है एनजीटी की फुल फॉर्म क्या है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है बेटा। अप्रैल 2016 में एनजीटी ने डैश को बचाने के लिए अरुणाचल प्रदेश में प्रस्तावित जल विद्युत परियोजना को दी गई पर्यावरण मंजूरी को निलंबित कर दिया। ऑप्शन दिए गए हैं ग्रेट हॉर्नबिल, गायल, औषधीय पौधे या काले गर्दन वाले सारस। तो ध्यान रखेंगे काले गर्दन वाले सारस को बचाने के लिए अरुणाचल प्रदेश में प्रस्तावित जल विद्युत परियोजना को दी गई पर्यावरण मंजूरी को एनजीटी ने अप्रैल 2016 में निलंबित कर दिया था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का संकलन है। भारतीय वनों में से किसमें बाघ किसमें से बाघ विलीन हो गए हैं? Corbett national park, Manas tiger sanctuary, Gir national park या सरिस्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है सरिस्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में से बाघ जो है विलीन हो गए हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारा, भारत के सभी जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्रों में से चार को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत जाल तंत्र में मान्यता दी गई है। निम्नलिखित में से कौन सा एक उसमें से नहीं है? मन्नार की खाड़ी, कंचनजंगा, नंदा देवी या सुंदरबन। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है कंचनजंगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। निम्न में से जो गैसें दी गई हैं इसमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ऑप्शन दिए गए हैं carbon monoxide, carbon dioxide, hydrogen और मीथेन। तो बेटा ध्यान रखेंगे हाइड्रोजन जो है ग्रीन हाउस गैस की श्रेणी में नहीं आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण संतुलन तथा सुरक्षा संबंधी संकल्पना क्या कहलाती है? ए पोषणीय विकास, बी अपोषणीय विकास, सी आर्थिक विकास और डी पर्यावरण प्रबंधन। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है पोषणीय विकास। पर्यावरण संतुलन और सुरक्षा संबंधी संकल्पना पोषणीय विकास कहलाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभयारण्य कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड या उड़ीसा में? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में काजीरंगा वन्य जीव विहार स्थित है? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, तो ध्यान रखेंगे काजीरंगा वन्य जीव विहार कहाँ पर है? ये आसाम में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रणथंबोर वन्य जीव वन्य जीव प्राणी अभ्यारण्य भारत के किस प्रदेश में है तथा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ध्यान रखेंगे बेटा, ये जो रणथंबोर वन्य प्राणी अभ्यारण्य है ये बब्बर शेर के लिए प्रसिद्ध है और यह राजस्थान में है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। तो स्टूडेंट्स, ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण ट्वेंटी क्वेश्चन। कुल मिला के हमने आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अब तक सौ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का संकलन आपके साथ शेयर किया है। आप अपने एग्जाम में जाने से पहले एटलीस्ट इन सौ क्वेश्चन को अच्छे से तैयार करके जाएं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय स्टूडेंट। और साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट स्टूडेंट, इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सके। Bye bye students.